मतलब कुछ लोगों को भिनाबात की खुझली मची रहती आप कुछ करी नहीं सकते मतलब ऐसे ऐसे बाते मैं थीक है मैं बोलना नहीं चाहता मतलब एक छूटा से में आपको एक छोडी सी बस बात बोलूगा कि कुछ ने कहा कि publicity stunt एक भाई साब थे जिनोंने कहा कि फलाने कडोर का इनका batch बन जाएगा मतलब मैं एक चोड़ी सी बात कहना चाहता हूँ अगर मुझे publicity stunt ही करना होता अगर अगर मतलब वहीं करना होता तो ये बताइए कि जिस दिन मैंने mains का batch launch किया था उस दिन से बहतर क्या कुछ और हो सकता था नहीं हो सकता था न इनसान जब mains का batch launch करता है उससे पता है कि हाँ market में बच्चे भी किसी का batch नहीं लिये हुए है जितना फेकना है इसमें फेक लो जितना कहना इसमें कहलो जितने admission बटोरने है इसमें बटोर लो मैं उसी दिन ये गोशना कर देता कि भाई एक बात बताओ जितने बच्चे जो हैं जो मेरे स्टूटेंट हैं जो मेरे स्टूटेंट हैं जो लेकर आएंगे उनको मैं थार दूँगा उस दिन मेरे को समझ में भी आता कि admission बटोरने के लिए आधित तरिंजन ने ऐसा गटिया काम किया है पिक हता कि उनके batch में बहुत ज़्यादा मेंस के admission हो जाएं वो अपने आपको और बढ़ा कर लें और पैसे कमा ले मतलब जहां पर मेरे batches में admission close हो गया है आप ऐसे समझेए जहां batches में admission close हो गया है अब सभी चीज़े एंड के का गार पर हैं बेंस का syllabus कतम होने वाला है बस paper होने वाला है मन में एक इच्छा जागी बूल दिया उस चीज़ को कहां से कहां लेके जाना मतलब इस समय तो ऐसा है ना सबने बहती गंगा में हाथ दोना है सब को दोना है अपने theory projections लेकर आ रहे हैं एसा ना करके ऐसा किया जा सकता था इसको यहां फलानी चीज में दान दी जा सकती थी इसको फलानी चीज में ये किया जा सकता था अरे सर आप अपना काम करिये ना ठीक है किसी ने कहा ग्यान देने को ये बताइए पहले किसी ने कहा ये बताइए नहीं कहाना फिर जबरदस्ती की चीज़ों में आना जबरदस्ती के बातों में करना मतलब मुझे समझ में नहीं आता क्या बूलू यार मैं मतलब ठीक है कुछ चीजे लाइफ में सबक ले रहा हूँ मैं लोगा कोई बात नहीं ठीक है कि मैंने कहा भी न पिछली वीडियो में कि बच्चों के लिए कुछ करना क्या होता है वो मुझे अब पता चल रहा है